जी स्टूडेंट्स, तो जैसे ही आप Android studio को ओपन कर लेंगे, अपना प्रोजेक्ट क्रिएट कर लेंगे, तो आपके पास कुछ टाइम लेने के बाद, जैसे कि हमने आपको दिखाया था कि यहाँ पे सिंक हो रहा था, कुछ टाइम लेने के बाद जब ये सिंक ख़त्म हो जाएगा और अपने डाउनलोड कर लेगा ये वो उन ग्रेडल फाइल्स को जिसकी इसको ज़रूरत होगी, उसके बाद इस तरह के टिक के निशान आ जाएंगे और लोडिंग जो है यहाँ पे मज़ीद कोई भी नहीं हो रही होगी और आपके सामने जो है ना इस तरह की स्क्रीन आ जाएगी। और मे बी हो सकता है कि आपके पास ये मेन एक्टिविटी जो है वो ऐसे ओपन हो जाए और मे बी ये ना हो, तो आपने वो घबराना नहीं है। आपने क्या करना है कि यहाँ पे आपको एक कॉर्नर पर, ये देख रहे हैं आप यहाँ पे, यहाँ पे कॉर्नर पे आपको एक प्रोजेक्ट का मॉड्यूल नज़र आ रहा होगा, इस पे आपने क्लिक करना है। जब पहले अगर इस तरह की स्क्रीन है तो इस पे आप क्लिक करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। अगर यही नज़र आ रहा है आपको तो फिर नहीं आपने कुछ करना, ठीक है। अब यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे जहाँ पे आपको Android नज़र आ रहा है, हो सकता है आपका यहाँ पे जो है वो कोई और ऑप्शन हो, हो सकता है कि यहाँ पर आपका प्रोजेक्ट सेलेक्ट हुआ हो, हो सकता है पैकेज सेलेक्ट हुआ हो, हो सकता है प्रोजेक्ट सोर्स फाइल सेलेक्ट हुआ हो, तो जो भी सेलेक्ट हुआ हो, आपने क्या करना है, आपने इस Android पे क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जब इस Android पे क्लिक कर देंगे तो आपके सामने ये दो मॉड्यूल होंगे नीचे, एक ऐप का और एक ग्रेडल स्क्रिप्ट्स का। ये क्या होते हैं, सबसे पहले तो हम बात करते हैं ना कि ये, ये क्या चीज़ थी। ये एक्चुअल में आपका व्यू है प्रोजेक्ट का, क्या आप अपने प्रोजेक्ट को कैसे देखना चाहते हो। Android का एक अपना प्रोजेक्ट व्यू है और एक हमारा प्रोजेक्ट सिंपल प्रोजेक्ट व्यू भी है, एक पैकेजेस वाला व्यू है। तो ये डिफरेंट व्यूज़ हैं। क्या आप अपनी फाइल्स को किस हायरार्की में देखना चाहते हो। अगर मैं Android की बात करूं तो Android के जो आ, हमारा व्यू है उसमें हमारे पास फर्स्ट होते हैं ये दो पैकेज, ऐप का और ग्रेडल स्क्रिप्ट का। जब आप ऐप के मॉड्यूल को ओपन करते हो, इसके अंदर मज़ीद चार जो हैं वो आपको और नज़र आते हैं मॉड्यूल। एक होता है मैनिफेस्ट, Java, फिर Java जनरेटेड और फिर रिसोर्स फाइल का, ठीक है। अब ये चारों क्या चीज़ें हैं। अगर सबसे पहले हम बात करें मैनिफेस्ट फाइल, तो मैनिफेस्ट के मॉड्यूल के अंदर सिर्फ एक ही फाइल होती है, Android manifest dot X M L. ये फाइल क्या होती है? एक्चुअल में आपका जो प्रोजेक्ट होता है उसकी जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है ना, वो इस फाइल के अंदर होती है। अगर हम इसको डबल क्लिक करके जो है वो ओपन करें तो ये देखें, ये हमारे पास Android manifest dot X M L file open हो गई है, ठीक है। उसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन है। क्या इन्फॉर्मेशन है जी कि Android जो आपका प्रोजेक्ट है उसका यूआरएल क्या होगा, मतलब वो उसका एक ना ये बन जाएगा यूआरएल, कि वो उस प्रोजेक्ट, जो भी आपका प्रोजेक्ट है उसका यूआरएल क्या है। फिर उसका पैकेज नेम क्या है, Hasi dot com dot H Pak sample, ये हमने पैकेज नेम रखा था जब हमने प्रोजेक्ट क्रिएट किया था। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो सारी होंगी, आपकी एप्लीकेशन की इन्फॉर्मेशन कि आपकी एप्लीकेशन का नाम क्या है, वो है एच पाक सैम्पल, ये आपने रखा था, आपको याद हो अगर प्रोजेक्ट में, ठीक है। तो इस तरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो इसमें होती है, इस फाइल के अंदर, Android मैनिफेस्ट के अंदर। जब आप प्ले स्टोर पे अपलोड करते हो ना अपनी ऐप को, तो जो इन्फॉर्मेशन आपने इस फाइल में दी होती है ना, उसी के मुताबिक आपकी जो ऐप है वो वहाँ पे अपलोड होती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट ऐप होती है इंफॉर्मेशन के लिए आपकी अपनी ऐप की। अच्छा, फिर उसको मैनिफेस्ट को क्लोज करते हैं। अगला जो मॉड्यूल आता है वो आता है Java का। Java की सारी फाइल्स इसके अंदर होंगी। ये आपको ये तीन मॉड्यूल्स नज़र आएंगे आपके ही पैकेज के नेम के। हसी मेरा पैकेज नेम है, ये आपने याद रखना है। तो ये तीन जो हैं वो आपको पैकेज नेम नज़र आएंगे। आपने हमेशा कौन सा खोलना है, फर्स्ट वाला, ठीक है। फर्स्ट वाला जब आप खोलोगे ना तो आपको एक और अंदर नज़र आएगा कॉम का, ठीक है, कॉम का पैकेज नज़र आएगा, इसको आपने खोलना है। उसके अंदर आपका ये पैकेज नज़र आएगा एच पाक सैम्पल का, जो कि आपकी एप्लीकेशन का नेम होगा। अगर आप कोई और एप्लीकेशन बनाओगे तो यहाँ पे उसका नेम आ रहा होगा, ठीक है। तो उसमें आपने जो है वो टेंशन नहीं लेनी। अब आप जब इसको खोलोगे ना, इसके अंदर आपकी जो होंगी वो सारी फाइल्स होंगी Java वाली जो आपने बनाई होंगी। यहाँ पे अभी तो एक नज़र आ रही है, क्यों? क्योंकि Android डिफ़ॉल्ट जो है वो एक फ़ाइल बना देता है जो कि रन होती है सबसे पहले, और वो होती है मेन एक्टिविटी। आपकी जो मेन एक्टिविटी होती है वो सबसे पहले रन होती है जब भी आपकी Android ऐप जो है वो ओपन करते हो आप, ठीक है। तो ये फाइल जो है वो Android खुद बना देता है। इसके अलावा आपने जितनी भी एक्टिविटीज़ बनानी होती है वो आप, आप खुद बनाते हो बाद में, ठीक है। तो ये फाइल जो होगी, इस फाइल के अंदर आपने काम करना है। ये देखें आपकी फ़ाइल खुल गई, हमने डबल क्लिक किया तो अभी इसमें सिर्फ ये इतना सा कोड लिखा हुआ जो कि Android ने खुद लिख दी है। आप जो भी बनाते हो एक्टिविटी उसके अंदर थोड़ा सा कोड जो है वो Android खुद लिख देता है, बाकी आपने अपनी मर्ज़ी से लिखना होता है, ठीक हो गया। तो ये हमारा यहाँ पे हमारा सारा Java का कोड आता है, सही है। अच्छा, उसके बाद मतलब सारी हमारी जो लॉजिक है ना वो यहाँ पे आती है। अच्छा, उसके बाद अगर हम इसको Java के मॉड्यूल को क्लोज कर दें, इसका आपको पता चल गया कि इसके अंदर Java फाइल्स होंगी, एक्टिविटीज़ होंगी आपकी, जिस पे आपने Java का कोड करना है। अच्छा, फिर ये Java जनरेटेड से हमारा कोई लेना देना नहीं है अभी, आपने इसको नहीं छेड़ना। फिर आ जाते हैं हम रिसोर्स फोल्डर पे। जब इसको खोलेंगे इसके अंदर मज़ीद चार आपको मॉड्यूल नज़र आएंगे। पहला मॉड्यूल ड्रॉएबल का होगा। ड्रॉएबल क्या होता है? ये आपका वो फोल्डर होगा जिसके अंदर आपकी सारी चीज़ें, आपके सारे रिसोर्सेज पड़े होंगे। जैसे कि आपने इमेजेस रखी हुई हैं, आपने आइकन्स रखे हुए हैं अपनी ऐप में लगाने के लिए, ठीक है। वो सारी चीज़ें आप कहाँ पे सेव करते हो, वो इस ड्रॉवेबल में। आपने अगर कोई भी इमेज यूज़ करनी है अपनी ऐप के अंदर तो पहले उसको आपने ड्रॉवेबल फोल्डर में रखना है। ड्रॉवेबल फोल्डर में रखने के बाद आप इसको यूज़ कर सकोगे, ठीक है। तो अगर इसको ओपन करके देखें तो अभी इसमें सिर्फ एक आईसी लॉन्चर बैकग्राउंड का नज़र आ रहा है और एक आईसी लॉन्चर फोरग्राउंड का नज़र आ रहा है। ये दोनों जो हैं वो एक आप क्या समझ ले कि आइकन्स हैं, ठीक है। ये दोनों आइकन्स किस चीज़ के हैं? ये आइकन्स हैं आपकी ऐप का जो आइकन बनता है ना आपकी मोबाइल की होम स्क्रीन पे, ये वो आइकन्स हैं, ठीक है, कि फोरग्राउंड में कैसा होगा और बैकग्राउंड में कैसा होगा, ये वो दो आइकन्स हैं। और ये जो है आप चेंज भी कर सकते हो, ये आपको आने वाली वीडियोस में हम बताएंगे कि आप उस आइकन को कैसे चेंज कर सकते हो, ठीक है। तो ड्रॉवेबल फोल्डर की समझ आ गई आपको कि आपने सारी इमेजेस, सारे आइकन्स जो भी आपने अपनी ऐप में यूज़ करने हैं वो इसमें रखने हैं। सेकंड आता है आपका लेआउट का फोल्डर। लेआउट का फोल्डर जो है आपका, ये वो फोल्डर है जिसमें आपकी सारी लेआउट फाइल्स आएंगी। आपने जो भी एक्टिविटी क्रिएट करोगे ना, जैसे ये देखो, ये आपने मेन एक्टिविटी बनाई थी, आपने नहीं बनाई लेकिन Android ने बनाई है। तो जो भी एक्टिविटी वो बनाता है ना, उसके साथ में एक लेआउट फाइल भी उसकी जो है वो खुद ही वो बना देता है। अब ये दो फर्क है, आपने पढ़ा होगा क्लासेस, क्लास और एक्टिविटी में एक फ़र्क है। क्लास जो होती है ना वो जस्ट क्लास होती है, उसका कोई लेआउट नहीं होता, ठीक है। लेआउट आप खुद बनाते हो उसका बाद में अगर आपको ज़रूरत हो। एक्टिविटी जो होती है ना वो ये होती है कि जब भी आप एक्टिविटी क्रिएट करते हो ना कोई भी, यहाँ पे मेन एक्टिविटी है, हम यहाँ पे कहते हैं हम सेकंड एक्टिविटी कोई करते हैं क्रिएट, तो उसका जो लेआउट फाइल है ना वो भी ज़रूरी होती है। ये नहीं हो सकता कि आप उसकी सोर्स फाइल Java फाइल बना लो और उसकी लेआउट वाली फाइल ना बने। जब आप एक्टिविटी क्रिएट करोगे तो ये दोनों फाइल्स क्रिएट होंगी, ठीक हो गया। ये मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। ये जो आपकी ना ये रिसोर्स फाइल है, यहाँ पे आपने अपना लेआउट क्रिएट करना है कि कौन सी स्क्रीन जो है वो आपको नज़र आएगी जब आप अपनी ऐप को ओपन करोगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप जो है अभी जो है वो यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है एक छोटा सा टेक्स्ट है बीच में, टेक्स्ट व्यू, ठीक है। ये मैं इसको जूम करके दिखाऊं तो ये हेलो वर्ल्ड का जो है ना ये टेक्स्ट व्यू है यहाँ पे अभी, ठीक है। ये है सिर्फ, और कुछ भी नहीं है इसमें डिफ़ॉल्ट में। तो आप इसको अपने मुताबिक जो है वो चेंज करते हो, ठीक है। यहाँ पे अपनी मर्ज़ी का प्यारा सा लेआउट आप बनाओगे, सही है। ये दो व्यू आपको क्यों नज़र आ रहे हैं? ये आपका ओरिजिनल व्यू है, ठीक है, ये वाला, और ये जो है ना ये आपका होता है ब्लूप्रिंट, जो कि आपको क्लियरली दिखा रहा होता है कि आपकी चीज़ें जो हैं वो किस तरह की स्क्रीन पे जो है वो कितने कितने डिफरेंसेस के साथ जो है वो शो होंगी। आप अगर इसको ना भी रखना चाहो तो कोई मसला नहीं है, ठीक है।
अच्छा, अब इसमें इसके बारे में जो है फर्दर हम जो बात करेंगे ना वो डिटेल में करेंगे कि ये जो चीज़ें इसके आसपास नज़र आ रही हैं वो कैसे होगी, वो अगली वीडियोस में हम देखेंगे। अभी हम इस स्ट्रक्चर को देखते हैं। तो लेआउट फोल्डर का आपको समझ आ गई होगी कि लेआउट फोल्डर क्या होता है, जहाँ पे आपकी लेआउट फाइल्स होती हैं, ठीक है। जितनी भी आपने बनानी है, जितनी भी स्क्रीन्स आपने बनाओगे वो सारी इसके अंदर होंगी। अच्छा, नेक्स्ट आता है जी मिप मैप। मिप मैप जो होता है ये आपका एक फोल्डर होता है आइकन्स के लिए, स्पेसिफिकली ये आइकन्स के लिए होता है। आइकन्स आप इसमें भी रख सकते हो ड्रावेबल में। यहाँ पे कौन से आइकन्स होते हैं, यहाँ पे यूजली होते हैं आपके वो आइकन्स, वो सेटिंग्स होती हैं जहाँ पे आपने जो आपकी रिलेटेड होंगी, जो आपका ऐप का आइकन होगा, ठीक है, और जो आपकी आ, क्या कहते हैं फोरग्राउंड और बैकग्राउंड आइकन्स होंगे, ठीक है। आपका इससे अभी ज़्यादा काम नहीं आया, जब आपको आइकन चेंज करना पड़ेगा तब आपका इस पर काम आएगा, उसके अलावा आपको इस फोल्डर की ज़रूरत नहीं पड़नी, ठीक है। तो इतनी टेंशन नहीं लेनी इस फोल्डर की आपने। फिर आ जाते हैं जी वैल्यूज़ का, वैल्यूज़ का फोल्डर। इसके अंदर आपको तीन फाइलें मिलेंगी डिफ़ॉल्ट में। पहली होगी कलर्स की, कलर्स डॉट एक्स एम एल, जिसमें आपके तीन कलर जो है ना वो बाय डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट हुए होते हैं, primary colour, primary dark colour और कलर एक्सेंट, ठीक है। ये वो कलर कोड है, ठीक है, ये, और यहाँ पे वो कलर्स नज़र भी आ रहे हैं आपको कि जो कलर, जिन कलर का कोड है वो कलर हैं कौन से, ये लिख, ठीक है। तो ये वो कलर बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो तीन सेलेक्ट हुए होते हैं। इसके अलावा भी आप बहुत से कर सकते हो इसी फाइल के अंदर, ठीक है, और फिर उनको यूज़ कर सकते हो। फिर नेक्स्ट जो आती है फाइल आती है वो आती है strings dot x M L. यहाँ पे आप अपनी स्ट्रिंग सेव करते हो कि आप कहते हो कि आपने एक स्ट्रिंग जो है वो बहुत सी एक्टिविटीज़ में यूज़ करनी है, तो आप बार बार वो स्ट्रिंग नहीं बनाओगे, आप उस स्ट्रिंग को एक ही बार यहाँ पे बनाओगे और उस स्ट्रिंग को आप हर फाइल में यूज़ कर सकते हो। जिस तरह ऐप का नेम जो है हमारा एच पार्क सैम्पल, ये यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो सेव हो गई है, ठीक है। ये नेम हमने अब जहाँ पे भी यूज़ करना है तो मैं ऐप नेम के जो नाम से है ना वो इस नेम को यूज़ कर सकता हूँ हर जगह पे, ठीक है। तो यहाँ पे वो स्ट्रिंग्स जो हैं वो सेव होती हैं। फिर उसके बाद आती है स्टाइल्स डॉट एक्स एम एल। यहाँ पे आप अपने कुछ स्टाइल्स जो है वो डिफाइन कर देते हो डिफ़ॉल्ट ही, जो आपने आप कह लो कि बहुत सी जगह पे यूज़ करने हो तो आप बार बार तो बनाओगे नहीं, तो आप यहाँ पे बना देते हो और आप उनको जो है वो यूज़ कर लेते हो। जैसे यहाँ पे एक पहले से डिफ़ॉल्ट जो बना हुआ है वो बना हुआ है ऐप थीम के नाम से, ठीक है। ये ऐप थीम के नाम से जो बना है उसकी जो फंक्शनैलिटीज है वो क्या है कि उसने ये वाला थीम आपका जो है वो यूज़ किया है एज अ पेरेंट, ठीक है। इस थीम को यूज़ करके और इन कलर्स को यूज़ करके, इन तीनों कलर्स को यूज़ करके, ठीक है, एक अपना स्टाइल बनाया और उसको नाम दे दिए ऐप थीम का। ऐप थीम का कोई स्टाइल होता नहीं है, ये डिफ़ॉल्ट जो है वो Android ने बनाया है। ठीक है, तो यहाँ पे आप मज़ीद ऐसे ही इन स्टाइल के टैग्स के अंदर जो है वो ऐसे ही अपने और भी थीम्स जो है वो बना सकते हो और उनको यूज़ कर सकते हो। अच्छा जी, ये वैल्यूज़ का हो गया पोर्शन मेरा ख्याल है कवर। होप सो इसकी समझ आई होगी आपकी। ऐप का पूरा पोर्शन जो हो गया हमारे पास ये कवर हो गया। अब इसको हम कर लेते हैं बंद। अब पोर्शन आता है ग्रेडल स्क्रिप्ट। ग्रेडल स्क्रिप्ट्स क्या होती हैं? ये आपकी वो फाइल्स होती हैं इसके अंदर जो कि आपकी डिपेंडेंसीज होती हैं, जिसमें जिसमें आपकी वो लाइब्रेरीज होती हैं जो आपने अपने ऐप में यूज़ की होती हैं। एक्सटर्नल लाइब्रेरीज होती हैं ना, वो आप जो भी एक्सटर्नल लाइब्रेरीज यूज़ करोगे, जो भी डिपेंडेंसीज यूज़ करोगे, वो आप इन फाइल्स के अंदर देते हो। ठीक है, ग्रेडल फाइल जो है वो आपकी एक किस्म की सिस्टम फाइल्स होती है आपकी ऐप के लिए। इसके अंदर कौन कौन सी आती हैं और हमने किन किन से काम करना है वो वो सिर्फ हैं ये पहली दो, बिल्ड डॉट ग्रेडल दोनों का नाम है, लेकिन ये प्रोजेक्ट फाइल होती है और ये मॉड्यूल ऐप फाइल होती है। ठीक है, पहले प्रोजेक्ट वाली बिल्ड डॉट ग्रेडल खोलें तो इसके अंदर हमें जो चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, जो चीज़ हमारी समझने वाली है वो क्या है, वो है हमारा यहाँ पे डिपेंडेंसीज। ये हमारी डिपेंडेंसीज होती हैं किसकी, प्रोजेक्ट की। ठीक है, जो कि प्रोजेक्ट ने यूज़ करनी है। सही हो गया, यहाँ पे हम देते हैं। ठीक है, यहाँ पे हम उसका पाथ दे देते हैं उस डिपेंडेंसी का और उसको ऐड कर देते हैं और फिर उस उस डिपेंडेंसी को हम अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। और अगर हम मॉड्यूल ऐप खोलें, ये मॉड्यूल ऐप जब हम खोलेंगे तो उसका भी इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर है। उसमें क्या क्या चीज़ें हमारे समझने वाली हैं। पहली चीज़ जो हमारे समझने वाली है वो ये कंपाइल एस डी के वर्जन, कि हमारी जो एस डी के वर्जन है वो हमारा मैक्सिमम कौन सा वाला है, किस वर्जन के लिए हमारी ऐप जो है वो कंपेटिबल है, वो है 29, API लेवल 29। आपको याद होगा आपने प्रोजेक्ट बनाते हुए मिन एस डी के वर्जन सेलेक्ट किया था, एपीआई लेवल सेलेक्ट किया था और वो सेलेक्ट किया था आपने जेली बीन एपीआई लेवल 16। ठीक है, तो वो ये शो हो रहा है। ठीक है, 16। टारगेट एस डी एस डी के वर्जन होता है कि मैक्सिमम आपको आपकी ऐप जो है वो किस एपीआई लेवल तक जो है वो रीच करेगी, वो करेगी 29 तक, जो कि मेरे ख्याल से अभी चल रहा है हमारा मैक्सिमम। ठीक है, यहाँ पे आपका वो शो होगा। इससे ऊपर वाली ऐप्स के लिए थोड़ा जो है वो इश्यूज हो सकते हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है जब आपकी नई नई अपडेट्स आ जाती हैं तो वो अपडेट्स तो नहीं ना चल सकती आपकी ऐप पर, तो वो इशू होता है बस, और कोई बात नहीं है।
अच्छा, ये जो डिपेंडेंसीज का फोल्डर है ये कौन सा है? ये डिपेंडेंसीज होती हैं असल में जो आप ऐड करते हो यूजुअली अपनी ऐप के अंदर। इसकी जो डिपेंडेंसी थी ये थी प्रोजेक्ट वाली, क्या प्रोजेक्ट ने जो यूज़ करनी है, इसमें आप ज़्यादातर काम नहीं करते, ये ज़्यादातर जो है वो प्रोजेक्ट खुद ही करता है। आपने जो डिपेंडेंसीज ऐड करनी होती है वो करनी होती है यहाँ पे ऐप वाली ग्रेडल फाइल में, ठीक है। जो भी आप एक्सटर्नल लाइब्रेरीज या डिपेंडेंसीज यूज़ करना चाहते हो आप यहाँ पे ऐड करते हो और उनको आप यूज़ करते हो उनकी फंक्शनैलिटीज़ को। तो ये जो होती हैं हमारी ग्रेडल फाइल्स होती हैं, बेसिकली इनका मकसद जो होता है ग्रेडल फाइल्स का वो यही होता है, ठीक है। और अगर इसकी मैं बात करूँ, आप ये देखें ये दोनों पोर्शंस कवर हो गए हैं हमारे, ऐप वाला भी और ग्रेडल स्क्रिप्ट्स वाला भी। बाकी जो इसमें फाइल्स हैं वो आपके काम की अभी नहीं है, इसमें आने वाले वक्त में जब ज़रूरत पड़ेगी तो हम उसको डिस्कस कर लेंगे। अब ये हमने जो व्यू पढ़ा है ना सारा, ये पढ़ा Android व्यू, ठीक है। ये मेरा ख्याल है ईजी होता है और आपके लिए समझना भी जो है वो आसान है। उसके अलावा अगर आपको यूज़ करना चाहते हो तो वो भी होते हैं, जैसे प्रोजेक्ट व्यू। ये हमारा प्रोजेक्ट व्यू होता है, इसमें जो है वो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पे हमारे पास जो है वो ऐप के अंदर जो है वो ये सोर्स फाइल के अंदर Java फाइल्स होती हैं मेन के अंदर, तो थोड़ा सा ना कम्प्लेक्स हो जाता है। तो मेरा ख्याल है हम उसके साथ ही चलें तो ज़्यादा बेहतर है Android के साथ, वरना इट्स अप टू यू कि आपको कौन सा आसान लग रहा है, ठीक है। हम Android वर्जन को यूज़ करेंगे इस चीज़ में, ठीक है, Android व्यू को। तो ये वीडियो हमारी यहाँ पे जो है वो कंप्लीट होती है, आपको ये बेसिक ओवरव्यू देना था, ठीक है। इसके अलावा एक चीज़ जो हम बताना भूल गए वो अब डिस्कस कर लेते हैं। ये ऊपर वाली बार को तो हमने डिस्कस किए ही नहीं है, इसको भी ज़रा डिस्कस कर लेते हैं। ये क्या चीज़ें हैं? आपने जब भी ऐप बना लेनी है तो आपने ये जो बटन है ना, ये रन का बटन, इससे आप रन करते हो अपनी एप्लीकेशन को, ठीक है। और मज़ीद जो आप कह लो कि ये जो चीज़ें हैं यहाँ पे जो आपकी ऑप्शंस यूज़ हो रही हैं, ये आप साथ साथ जो वीडियोस में आपको जिनकी ज़रूरत पड़ेगी वो आप देख लोगे, ठीक है। तो अभी के लिए इस वीडियो को यहाँ पे एंड करते हैं। होप सो आपको सारी समझ आ गई होगी। अगर किसी चीज़ की कन्फ्यूजन हो तो वो आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं।